सु स्वाधतम आप सभी का करता हूँ मैं करदम रावल एक ऐसे यूट्यूब चैनल के अंदर जहाँ पर आपको मिलेगा पूरा का पूरा यूपी एसी और बैंकिंग एक्जाम्स का ग्यान और करन्ट अफेर का नॉलेज यूपी एसी एक्जाम्स यूट्यूब चैनल और यहाँ पर जो है सही माइनों में जो विकास है वो विकास आ सकता था पानी यानि की नदियों से नदिया जो है वो पानी का स्त्रोत है भारत जो है वो जल की भूमी है और यहाँ पर जो है पैनेंशनल रीजिन के अलावा इंडलेंड रिवर्स भी हमारी यहाँ पर इतनी है क बात मत पूछिए जवालना नहरू भारत के प्रतम प्रतान मंत्री यहाँ पर यह सोच रहे थे कि इंडिया को कैसे development की रहा पर आगे बिठाया जा सके international relation के अंदर बहुत ही उंदा परफॉर्म कर रहे थे और यहाँ पर उन्होंने देखा development of rivers और making dams on the bank of the rivers can grow India industry as well as agriculture तो यहाँ पर जो है agriculture के segment में सबसे पहले फाइदा पहुचाना यह जो है वो पहला मकसद था और पहले है से और आज तक हम जो है agrarian nation के रूप में दिखाए पड़ते हैं पूरे international level के ऊपर तो यहाँ पर जो है mainly इसका purpose था कि किस तरीके से farmers को इसका फाइदा पहुचाए जासा कि अब आप समझ सकते है कि किसी भी area में अगर road नहीं है और वहाँ से road बन रही है तो क्या होगा यहाँ पर पहले land होगी land जो होगी हो सायद हो सकता है कि farmers की हो farmers की land के उपर वो farming करता है तो अगर वहाँ से road निकलता है तो सरकार को उसको मौफजा देना है अब यह तो बात हो गई कि road बनना है तो road जो हो उसकी छूटी सी पट्टी होती है 100 food, 1500 food, 400 food तो यहाँ पर जो है इस तरीके से यहाँ गम नहीं होता है यहाँ पर नहर निकलेगी, नदी निकलेगी, नदी निकलेगी, डैम बनेगा, जगा चाहिए जगा चाहिए पानी स्टोर होगा, पानी स्टोर होगा, plants लगेंगे, hydroelectric plants भी लगेंगे और यहाँ पर बहुत सारी जमीन जो है इसके विवस्ता करनी पड़ेगी और यहाँ पर गुजरात, महाराष्ट, मधिप्रदेश और राजस्तान, चारो स्टेट इस नर्मदा नदी जो अमर कंटक से निकलती है उसके उपर बनने वाले सरदार सरोवर डैम के यहाँ पर जो है वो इंक्लूड करते थे अपने profits तो यहाँ पर जो है जो केंदर सरकार है उन्होंने कहा कि भई जो है फार्मर्स को जमीन मिलेगी बाद में कुछ स्टेट्स ने बुला कि हमारे पास जमीन ही नहीं है जैसे कि मध्यपरदेश ने कहा दिया जमीन नहीं है किसी को बहुत लेटली मिले और यहाँ पर अलग-अलग states ने अलग-अलग perform किया गुजरात ने इन चारों में से सबसे अच्छा perform किया और यहाँ पर जो है जो जिस तरीके से बनने वाला था डैम वो exactly बन रहा था गुजरात में यहाँ पर नाम जो है वो सरदार सरोवर डैम है तूसरी बात सरदार भलभबाए पर बिलौंक सो गुजरात तूसरी बात यहाँ पर नर्मदा रिवर जो है वो अल्टीमेटली अरेबिएन सी में गुजरात के अंदर आके ही मिलती है तो सारी चीज़ें यहाँ पर Controversially और यहाँ पर Geographically सब चीज़ें जो है वो कहीं ना कहीं गुजरात और Farmers के साथ Connect होती है अब यहाँ पर Farmers की जो है वो Protest आनी शुरू हो जाती है कि हमको Land भी नहीं मिल रही है हमारी Land भी ली जा रही है हमारा जो सूखे वाला विस्तार है हमारे राज्ये का हमारे जिले का हमारी तैसील का वहाँ पानी पहुंचाना यह जो मकसद था यह मकसद से दूर भाग रहे है और यह जो मकसद है वो Industrialization के उपर ला रहे है ताकि नदी किनारे आपको देखने को मिलेगी बड़ी बड़ी industries और बड़ी बड़ी industries को चाहिए अपने dirt excretion को रिमू करने के लिए भी नदी और एक तरफ से अच्छा और शुद पानी लेने के लिए भी नदी चाहिए तो यहाँ पर जो है यह controversy जो आ गई यहाँ पर और इस controversy जो है उसके regarding protest हुआ और यहाँ पर जो है नारा लगाया गया कि कोई नहीं हटेगा बंद नहीं बनेगा बंद यानी की डैम, डैम को हिंदी के अंदर बंद बोलते हैं, तो यहाँ पर कोई नहीं हटेगा, बंद नहीं बनेगा, 1990 का विपी सिंग सरकार के अंदर नारा जिसकी कोई इफेक्ट नहीं आई, और यहाँ पर एक सोशिल एक्टिविस्ट थी, बहुत ही जादा उन्होंने अच्छा काम किया है, और उनका नाम है, मेगा पटकर तो यहाँ पर 1985 से यह लड़ रही थी, और यहाँ पर इनके साथ, जो है, वो 3000 डैम्स को बंद करवाने के लिए, यह जो प्रोजेक्ट है, इसके अंदर 3000 चोटे बड़ डैम्स बनने वाले थे, बाबा, आम्ते, यह भी एक बहुत ही बड़ा नाम है, इतिहास के पन्नों के अंदर, इन्होंने इनको सपोर्ट किया, लेकिन सरकार कितनी भी आके चली गई, कोई भी पॉलिटिकल, आप देख लो, पार्टी, किसी ने भी इनकी नहीं सुनी, कितनी ट्राइब्स यहाँ पर जो है, वो परेशान थी आदी वाशी और आदी जाती लोग जो थे SCST कम्यूनिटी को बिलॉंग करने वाले सब को यहाँ पर परेशानी थी, तकलीफे थी, मुआफ़जा नहीं मिल रहा था, पैसा नहीं मिल रहा था, जमीन नहीं मिल रही थी, और बाद में जो है, इसके रिगार्डिंग जो वर्ल इसके कुछ उंदा लीडर्स नहीं यहाँ पर इसका सपोर्ट किया, जिसके अंदर आमीर खान एक कॉंट्रोवर्सियल नाम रहा था, उस टाइम पिरेड के अंदर उनकी मुवी इसको जो है, वो बॉइकॉट भी किया था, मैं आपको टाइम फ्रेम याद दिला हूँ, तो जब फना मुवी आई थी, तब यहाँ पर जो है यह, उसके बाद का जो सेकंड फेस था, इस आंदोलन का नर्मदा बचाओ आंदोलन, तो इसके अंदर जो है, इस चीज़ को यहाँ पर हाइलाइट किया गया था, अब नर्मदा बचाओ आंदोलन इसको जो नाम मिला है, इ देखी जाती है यहाँ पर, और इन स्टेट्स के लोगों को और अग्रिकल्चरल सेक्टर के लोगों को, यानि कि फार्मर्स को यह पानी पहुंचाना है, लेकिन पानी उनको नहीं मिल रहा है, पानी मिल रहा है इंडिस्ट्री इसको, और इसी लिए यहाँ पर जो है इसको मीटर से 163 मीटर तक कर दी गई और यहाँ पर पूरा का पूरा जो यह जो पूरा टाइम फ्रेम है यह कम्प्लीट होता है 17 सितंबर 2017 को जब नरेंदर मोदी एज़ प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया इनोगरेट करते है इस डैम को तो यहाँ पर रिसेंटली इस डैम के टट के ऊपर बना है इस वीडियो के अंदर इतना ही और अगर आपको वीडियो कंटेंट और एक्स्लिनेश थैंक्यू दोस्तो जय हिंद भारत मता की जय वंदे मात्रम